एक सेंड वोर्ड इधर भी लगा हुआ जिसमें अब को बता रहा है कि दिल्ली यहां से 1126 किलो मेटर और परियागराच यहां से 403 किलो मेटर है जिसको पहले अलाहबाद भी वह तो इस बही चौक से दिल्ली 1126 किलो मेटर है हलो दोस्तों कैसे हैं आप लोग उमीद करता हूँ कि बहुत वेतर होंगे आज मैं हूँ बरही में और बरी को एक्स्प्लोर करने का मकसद यह है कि जहां पर मैं खड़ा हूँ यह है बरी चौक जो लोग सफर करते हैं उसको पता होगा कि यह चौक कितना इंपॉर्टेंट उनके लिए अचली इस चौक से आप यह जो देख रहे हैं पुरा गोल चकर और यह चारो तरफ आपके इस चौक के बस लगी भी होगी है है तो इस चौक से आपको हर तरह हर जगा की बस मिल जाये गी मिन्स कि अगर आप उधर यो रास्त देखरे हैं वो चली गई दिल्ली और इस तरफ जो रास्ते देख रहे हैं यह चला गया पुलकता सीधा जो रास्ते जा रहा है वो चला गया पुरांची उधर से आप जमशेदपूर जा सकते हैं और जो मेरे पीछे है यह रास्ते यह आपको पटना चला गया तो ऐसा समझेए कि यह जंक्शन एक्चली इसको भी इधर से जाना है यहां से 50-60 किलो मेटर के दूर से और सब को यह चौक से क्रॉस करना है और यह जो कुलकता से जो दिल्ली वाली रूट है यह जो कुलकता से जो दिल्ली वाली रूट है यह है जेटी रोड है इसको ग्रांट रंग पुरोड जो बोलते हैं कि कुलकता से चली जाएगी आपको बनारस होते वे यह पुरे जेटी रोड और यह जो आप सामने देख रहे हैं हजारी बाग रांचिक रोड और पीछे जो मेरे पटना जारी रोड यह है एनेच नेशनल हाइवे तो इसलिए यह बहुत इंपॉर्टेंट चॉक है यह बरी चॉक और इसके चारों को साइड मार्केट है तो मैंने चॉक से जैसे ही लिफ क्लियर कुलकता साइड में तो यह जीटी रोड पे देखे तोनों तरफ आपको पुरा दुकान ही है और यह अच्छा दूर तक है यह बरी का मार्केट इसी हाइवे के साइड ही लगा हुआ है बरी के बारे मैं बता दू बरी हजारी बग डिस्टिक में आता है और यह एक सब्डिवीजन है यह विधान सबा भी है और इसके मश्यूर होने का वज़ा यही है यह जीटी रोड यहां से क्रॉस किया और यह चॉप यहां से आपको जीट सेड भी जाना है अब जा सकते हैं पटना जाना हो राची जाना हो दिल्ली जाना हो यह कुलकता सब तरफ के लिए रोड यहां से कटती है तो अब मैं इस चॉप से थोड़ा पटना के साइड के नेशनल हाइवे पे चलता हूँ देखता हूँ इतर आसपस में क्या है यहां बस यह है कि जो भी मार्केट है इसका वह हाइवे के किनारे किनारे ही चारो साइड में जो गोल चक्कर है इसके चारो साइड आपको दुकान है यह यहां का मार्केट है है लेकिन यह बहुत से इंपॉर्टन चॉट है जिसको भी 50-60 किलोमेटर के के अंदर में है जो भी पचास-60 किलोमेटर इस चॉट के आसपस है और उसको दिल्ली पटना प्लकाता जाना है तो उसको यह चॉट क्रóस करना जैसे हरारी बाग के लोग पुर दिल्ली जाना है इसटोई तो इधर सही जाना है और क्लकाता जाना है तो उसका रूट है अलग भी लेकि नेन गूट यहाई है pies हथारी बदिये हैं तो है तहीं पक्ड़न होगा तो यह देखिए मकर मैं है पंदायग साइड आता हूं तो वहलो रोट पे थोड़ा लेकि सब तरफ वही रोट के साइड मार्केट है और कितना बीजी ये चौक है हर टैम आपको बस और ट्रक कार दिखेगी इस रोट पे एक सैंड वोड इधर भी लगा हुआ जिसमें आपको बता रहे हैं कि दिल्ली यहां से 1126 किलोमेट हैं है और पर्यागराज है कि यहां यहां से 403 किलोमेटर है जिसको पहले आलाझवादी बहुता है है । तो इस बरी चौक से दिल्ली 166 किलोमेटर है और पर्यागराज 483 किलोमेटर अगर यहां से राइट लेंगे तो डूतीरोड पक रहे पíst पैसे उन्हेड़ाज है WEB तीन सो नो आसी किलोमेटरियां से खोल करता है अब मैं आपको वो इस चौक से राइट साइड भी चल के दिखा देता हूं वो जो दिल्ली वाली रूट है कि उधर का कैसा है मार्केट अब खाली देखे ट्रक बस लगी भी तो मैं बरी चौक से दिल्ली वाली साइड में आया कि अजसे जिटनी रूट पे हैं कि कि यहां भी दौनों तरफ आपको रोड के साइड मार्केट है ऐसा कुछ दूर तक कि अलला म arriv भी बनावा पिर आपको खाली है जिटनी रूड मि जायेगा पूरह को यह रास्ता जो जा रही है यह दिल्ली के तरफ जा रही पनारस दिल्ली और इसके सीधा कर उदर करूं तो पुलकता धन्बाद पुलकता जा रही और यह चॉक से राइट आपको हधारी बाग के तरफ तो कैसा लग आपको ये चौक बरी चौक जो भी सफर करते हैं बाई रोड इस पचास किलो मेटर के रेंज में बरी चौक से उसको ये पुरूट पकड़ना अगर वो दिल्ली कोलकाता जा रहे हैं तो या पटना जा रहे हैं तो क्रॉस करना तो उमीद करते हैं कि आपको ये बरी चौक पसंद आया होगा और अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें चली मिलता हूं अगले व्लॉक में अब तक अपना ख्याल रखें